टाटा नेक्सोन कार इंडिया की बेस्ट सेलिंग SUV है और नेक्सोन इवी इंडिया की सबसे बेस्ट सेलिंग इलेक्रिक कार है अब टाटा मोटर्स ने अपनी दोनों कार्स में कुछी रेगलर डिजाइन अपडेट्स किये थे mechanical changes company ने काफी कम किये थे लेकिन इस बार Nexon EV में company बहुत बड़ा change करने जारी है Nexon EV Max या फिर Nexon EV 2022 variant officially May 11 को इंडिया में launch होने वाला है फिलाल हमें Nexon EV में 30.6 kWh की battery pack मिलती है जो की 312 km का range प्रोवाइड करती है लेकिन Nexon EV Max में इस battery pack को बड़ा किया जाएगा और अब इसमें हमें 40 kWh की battery मिलेगी और यहाँ पर total range हो जाएगी 400 km से भी जादा अब इतनी जादा range की साथ आप Mumbai 2 पूने ट्रैवल कर सकते हैं आपका इसमें आना जाना और थोड़ा बहुत घुमना फिरना भी हो जाएगा अब यहाँ पर battery pack के size को बढ़ाया गया है तो इस car का weight भी बढ़ गया है और अब इस बढ़े हुए weight को handle करने के लिए Tata Company अपनी Nexon EV car में power भी बढ़ा रही है पहले इसमें हमें 127bhp के वार मिलती थी लेकिन अब इसका electric motor 136hp की power produce करेगा लुक के मामने में भी यहाँ पर हमें काफी बढ़ा update मिलने वाला है इसका जो front look है वो totally change होगा प्लस इसमें हमें अब 5B spoke alloy wheels मिलने वाले हैं पहले हमें Nexon EV में rear side में drum brakes मिलते थे लेकिन अब इसमें front में as well as rear side में भी disc brakes मिलेंगे इसके interior में भी कुछ changes हो सकते हैं बताया जा रहा है कि इसमें cruise control, heel hold, ventilated seats और एक air purifier भी मिलेगा इस सारे Tata electric cars के लिए काफी जाद एक्टिव है पहले इन्होंने अपने दो electric cars के concept showcase किये थे और अब एक बिल्कुल ही new electric car इंडियन market में launch कर रहे हैं थोड़े डाइम बाद हमें Tata Tigor EB का भी 2022 variant market में दिखने वाला है खें, Nexon EB max की बात करें तो इसकी pricing around 16 lakh रुपीज expected है लेगिन हो सकता है काफी लोग इस price को pay ना कर पाएं इसलिए काफी अतक chances है कि जो Nexon EB का current variant है वो भी Tata sell करें तो आप customers के पास अपने requirement के हिसाब से multiple options हैं अगर आपका 300 km से काम चल जाएगा तो आप Nexon EB ले लो तो मैं 11 को ये car launch हो रही है इसकी pricing और specs के अलावा जो भी update होगी मैं आपको वीडियो बना के बता दूँगा तो उसकी लिए आप चनल को subscribe कर लो इसकी साथ ये वीडियो informative लगी हो तो like कर दो मैं मिलता हूँ अब आप से अपनी अगले वीडियो में